नमस्कार मैं अवी सेकराज CEO Founder EGWay Global चली आज हम बात करेंगे Experience Certificate के Format के बारे में उसका Format कैसा होना चाहिए उसमें क्या क्या लिखा होना चाहिए इसके अलवा कहीं जोब नए जोब के लिए अपलाई करते हैं तो क्या आपका Experience Certificate valid है क्या उसका Format सही या गलत है इस बात की जनकारी आपको हम देने वाले है इससे पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि Experience कहां से लेना चाहिए बहुँ जी ऐसे बच्चे सुडेंट है जो गलत जगा काम करते हैं अगर वहां का Experience लेते है तो आगे आपका Life में किसी तरह का काम नहीं आता है इसलिए काम करते सब इस बात का ध्यां रखे कि हम काम कहां कर रहे हैं अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले आप पिछले वाले वीडियो को देखिए कि Experience कहां से लेना चाहिए इसमें वीडियो बन चुका है डि रिजेक्ट हो जाता है आगे बहुत जड़ा आपको परिसानी होता है इसलिए मैंने एक यूटूब चैनल बनाया है जिसका नाम है IETI Institute इस चैनल पे जितने वी फॉर्म भरने के फॉर्मिट होते हैं जितने वी तरह के फॉर्म आते सारे फॉर्म को भर के बताया जगा है ए ही भी कोई भी फॉर्म मिस्स नहों इसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करकर रखे है हमेसा अलगा तरीका फॉर्म भरने के बारे में जो आपको जैनकारी चाहिए इस चैनल पर सबसे पहले उप्लब्द हो जाएगा तो चलिए शुरुआत करते हैं experience certificate का format कैसा होना चाह है मेरे सामने LNT जो company है उसका experience certificate यहा पर आपके सामने है लेकिन इस experience certificate में कमी है इस experience certificate में कमी है कमी यह है कि यहां पर reference नमबर होना चाहिए, यहाँ पर रिफेरेंस नमबर यहाँ पर लिखा होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है, क्यों नहीं लिखा हुआ है, क्यों नहीं लिखा हुआ है, क्योंकि यह प्रिंट का पहले का है, मतलब जब यह experience certificate दिया जाता है, उसमें यहाँ प आपना डॉक्मेंट से भेरिफाई करते कि किसको किसको एक्सपिरियंस दिया गया है इसके अलवग कहीं भी आप देजिएगा तो सबसे पहले इस एक रिफेंस नमर को देख चेक के जाता है कि रिफेंस नमर सही है गलत है तो आपका भी सर्टिफिकेट होगा तो आपने सर्ट फेट के फॉर्मेट में आप पूरे इसमें देख लिजिएगा कहां पर रिफेंस नमर दिया गया है कहीं कहीं रिफेंस नमर इसमें लिख दिया जाता है ज़्यादा तर जो कंपनियों तो यहां लिखती है बहुत सारे कंपनियों इसके अंदर लिख देती है बहुत सारे कं यह है कि company का proper यहाँ पर नाम होना चाहिए ठीक है company के यहाँ पर प्रोपर नाम दिखना चाहिए उसका logo दिखना चाहिए यहाँ लोगो लगा हो इसका नाम है नहीं तो कहीं कि लोगो यहाँ पर लगा रहाता है ठीक है और इस तरह पर नाम लिखा रहाता है इसके अलावा company का जो proper address है, वो यहाँ पर लिखा होना चाहिए, देकि यहाँ पर company का पुरा proper address लिखा हुआ है, इसके अलबा, telephone number company का लिखा होना चाहिए, जो company या school college कुछ भी हो, जिसका telephone number नहीं लिखा गया है, वो भी सरक के दायरे में आ जाते हैं, और वह ऐसा telephone number, mobile number, जो जिस पर call किया जा हैंगे, मेरे साथ जैसा हुआ था, यहाँ पर number गलब था, जिसके वज़े से हम लोग एक जबा छट गये थे, आगे चलते हैं, यहाँ पर experience का date है, ओ date proper mention होना चाहिए, जिस date का आपने experience लिया है, यहाँ पर date सही होना चाहिए, कभी कभी क्या होता है, कि experience वाला जो date होता है यह भी mistake है, कभी कभी experience certificate यह लोग गलती से Sunday वाले date में डाल देते हैं, तो भी एक सक के दारे माँ आ सकते हैं, verification हो सकता है, दिक्कत हो जाएगा आगे जाकर, इस लिए इस date को देख लिए कि Sunday तो नहीं है, क्योंकि Sunday को तो close होता है office, सारे offices close होती है और Sunday को आपको experience दिया गय यह point वाली बात है, इसलिए यह check कर लेना है, दूसरा, company के website और email ID, यह दोनों सही होना चाहिए, check कर लेना है आपने खुझ से क कमपनी के website और सही है गलत है, email ID सही होना चाहिए, mobile number सही होना चाहिए, यह सब चीज क्यों सही होना चाहिए, इसके पीछे कारण है, कारण यह ह कि कहें भी अगर आप यह experience certificate देते हैं तो ओ लोग cross verify करते हैं मतलब initial अस्तर पर cross verify किया जाता है उसके लिए लोग हो सकता है company के number पर call कर लेंगे call करके पूछ लेंगे या हो सकता है इस date को check करेंगे Sunday है कौन सा date में लिया गया है refresh number है की नहीं है यह सारा परकिरिया होता है चेक करने का अब हम बात करेंगे इसके अंदर क्या लिखा होना चाहिए इसके अंदर आपका सबसे पहले आपका जो नाम है वो proper तरीके साथ सही होना चाहिए जो आपके marksit है जो आपका certificate है उसमें जो नाम लिखा गया वो नाम A to Z मतलब बिलुकुल IJT यहां पर होना चाहिए ठीक है इसके साथ जिस भी department में आप काम करेंगे उस department का नाम होना चाहिए जैके यहां पर लिखा हुआ है electronics and communication engineering department और उस department का अंदर में आप किस post पे हैं वो यहां पर mention होना चाहिए जैसे आप IJ technician काम करेंगे तो हो सकता है आप electrical department हो mechanical department हो इस तरह का department होता है और electrical and mechanical department का अंदर में आप कौन सा work कर रहे है जैसे technician है तरह technician लिखा होना चाहिए IJ technician ऐसे लिखा रहेगा ठीक है यह होता है इसके अलाबा आप कब से कब तक company में काम कर रहे है उसका भी यहाँ पर जीक्र होना चाहिए जैसे यहाँ पर लिखा गया है during the period December 2019 to March 2010 यह period यहाँ पर दिया गया है कौन सा period है December 2019 से March 2010 यह इनका एक period है लेकिन यहाँ पर यह गल्थी क्या है कि December, December भी date होना चाहिए 1 December, 2 December, 10 December कौन सा date का तो माल लिजए 10 December से लेकर यहाँ पर 10 March 2010 तक ऐसे लिखाना चाहिए मतलब दीन के साथ महिना नहीं महिना के साथ दीन भी होना चाहिए कौन सा date को आपने जोयानी कहता और कौन सा date को आपने छोड़ा है और यहाँ पर जो signature होना चाहिए दिपार्टमेंट के जो head है उनके दोरा यहाँ पर sign होना चाहिए नोर्मली जो company का experience होता है उसमें human resources को HR जो team होती है जो उनके head होते है उनके दोरा यहाँ पर sign होता है और मोहर होता है तो यह रहा company का experience जहाँ पे इतनी सारी चीज़े आपके experience certificate में होना चाहिए इसके बाद पास भी experience था एक ITE college का उसमें जो वहाँ का mobile number था वो गलत था mobile number गलत था या वो mobile बंधी हो गया था तो NSTI Mumbai में interview था उसमें हम लोगों ने यह experience certificate दिया था प्रोलम क्या था कि जो sir थे जो interview ले रहा थे उन्होंने call कर दिया उस number पे mobile switcher बता रहा था जिसके कारण हम लोगों को pending में डाल दिया गया और वहाँ उस जगह पे दुसरे candidate को रख लिया गया एक college है इस college का experience certificate है देखिए यहाँ पर refresh number दिया गया है यहाँ पर लिखना है यहाँ पर date है यहाँ पर college का sign है प्रिंस्पल का दोरा और इसमें भी जो date दिया गया है देखिए जनवरी देराट से मार्च दोहर ना हो जबकि अब जो नया experience certificate देने का जो चलन है उसमें दीन मतारिख भी दिया रहाता है यहाँ पर क्योल मन्ध दिया गया है अब यहाँ बात करें यह format है जातर जो ITE के बचे है जो CITS structure के लिए त्यारी कर रहे है उनके लिए इस तरह का format होना चाहिए format में reference number बहुत ज़रूरी है date भी ज़रूरी है इसके अलबा आपका यहाँ पर नाम रहेगा आपके फादर्स के नाम रहेगा यह teaching experience है ठीक है इसके लबा वर्क नाइज technician है तो technician कर लिए यहाँ पर आजए फीटर technician, आजए electrician आजए fashion designer technician जो भी technician post वाले है यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर कब से कब तक आपने company में काम किया यहाँ पर mention रहेगा इसके बाद salary कितना पर हो रहे हैं भी यहाँ पर mention कर सकते हैं लेकिन वो जरूरी नहीं है इसमें जरूरी नहीं है एक और बात है कहीं कहीं जो non teaching वाला experience होता है जैसे company में कहीं काम करने जाएगा तो pay slip भी आपसे मांग लेता है कि pay slip दिखाईए आपका payment हुआ payment का slip दिखाईए उससे पता चलता है कि आपका experience सही है मने इस experience को verify करना हो इसका क्या क्या तरीका हो सकता है पहला तरीका यह है कि company के दोरा verify किया जाए लेटर लिखेगा उस company को company लिख कर दे कि हाँ मेरे हाई काम किया है दुसरा आपसे pay slip माग ले डिरेक्टली तुरंद माग दे तो आप दे देजिए का तो पता चले जाएगा कि आपने वहाँ पर काम किया है लेकिन teaching experience में ऐसा possible नहीं है ITI college में ऐसा कोई भी ITI college है जो आपको pay slip नहीं देगा कि को लोग बहुत कम selling देते हैं जो सरकार के norm से उसके recording नहीं होता है EF account अगर भी होते हैं जिसको जाच किया जा सकता है जिससे पता चलगा कि आपका experience सही है गलत है लेकिन ओसा बड़ी बाते हैं उतने सारे लफड़े में आप नहीं पढ़ेंगे आपके लिए simple इस तरह का format अगर आपका experience बना हुआ है तो आप valid हैं और आपका experience वाले job में आप apply कर सकते हैं तो बहुत सारे experience के job आते हैं तो आप उसके लिए तयार रहेगा जरूर बनवा लीजिए पिछला वीडियो देख लीजिए कहां कहां से experience ले सकते हैं और जब भी आप जहां आपका technical degree हुआ है उसके बात का experience आप बना कर जरूर रखें कहीं न कहीं काम आजाएगा नहीं कहीं काम आएगा तो इंटर्वीव में private job में भी आगर आप दिखाएंगे तो आपको आपका जो salary होगा थोड़ा extra मिलेगा आपको weightage जड़ा दिया जाएगा आपकी नौकरी जल्दी लग सकती है तो बहुत सारा benefit मिलता है तो experience certificate सबके पास होना चाहिए वीडियो कैसा लगा? लाइक करके जरूर बताएगा और आप लोगों से request है वीडियो को share कर दिजिए और इस channel को subscribe जरूर कीजिए क्योंकि इस तरह का वीडियो पूरे YouTube पे कहीं नहीं मिलने वाला है आगे और भी हम वीडियो लेकर आएगे जो आपके बहुत ज़दा काम का होता है वीडियो मिस न हो जाए इसके लिए आप बेल आइकन को जरूर दबाएगा और चैनल को subscribe कर लिए तो चलिए आज के लिए इतना ही था थैंकी सो मच फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो और एक नई जनकारी के साथ तब तक के लिए नमस्का